अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़े की Pizza toast की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही जल्दी बन के तैयार होती है, साथ ही जायका बहुत ही बेहतरीन होता है और इवनिंग्स के लिए एक परफेक्ट स्नैक है। तो चलिए रेसिपी करते हैं स्टार्ट। पैन में शामिल करें थ्री टीस्पून ऑयल, वन टीस्पून डाल देंगे गार्लिक पेस्ट यानी लहसुन का पेस्ट और इसे डाल के थोड़ा सा हमने इसे फ्राई करनी है। फ्लेम आपने यहाँ पे लो टू मीडियम में रखनी है। जब ये फ्राई हो जाए तो इसमें हमने शामिल करना है श्रेड की हुई बॉइल्ड चिकन और थोड़ा सा इसे हम फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसमें हमने डालना है वन टीस्पून टिक्का मसाला और इसे थोड़ा सा मिक्स करें। एक से दो मिनट हम मसाले के साथ इसे भून लेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें स्पाइस का यूज़ नहीं होगी, बट स्टिल बहुत ही अच्छी फ्लेवर आती है। तो ये मिक्स हो चुकी है। इसमें मैंने शामिल कर दिया टू टेबल स्पून कर्ड यानी दही और इसे भी आप मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लें। तो ये मिक्स हो चुकी है अच्छी तरह से। इसमें मैंने शामिल किया half teaspoon red chilli powder. Spice अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये मिक्स हो चुकी है। इसमें मैंने थोड़ा सा शामिल किया था रेड फूड कलर। खैर कलर जो है वो ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डालें, अदरवाइज़ आप इसे रहने दें। तो देखिए ये मिक्स हो चुकी है यहाँ पे। और इसके बाद मैंने इसमें शामिल किया था सॉल्ट हाफ टी स्पून। सॉल्ट आप कम ज़्यादा कर लें, जस्ट इनको मिक्स करिए और ये हमारी मज़ेदार चिकन यहाँ पे रेडी हो चुकी है। बोल में शामिल करिए वन टेबल स्पून टोमेटो केचप और साथ ही इसमें शामिल कर दिए हाफ टी स्पून श्रीराचा सॉस और जस्ट इनको मिक्स करें। तो ये मिक्स हो चुकी है। यहाँ पे मैंने दो ब्रेड के स्लाइस लिए थे। ब्रेड स्लाइस पे आप सॉस स्प्रेड कर दिए अच्छी तरह से। आप चाहे तो पिज़्ज़ा सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं, तो उससे भी बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। सॉस मैंने अच्छी तरह से लगा दिए थे। इसके ऊपर से लगा दिए चिकन। इसके ऊपर से लगा दे दूसरी ब्रेड। यहाँ पे मैंने दो स्लाइस प्रोसेस चीज़ के लिए थे।
और साथ ही मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च लिया था, जिसे मैंने छोटे क्यूब्स में कट किए थे। और नेक्स्ट इसमें हमने डालना है प्याज। और साथ ही इसमें हम डाल देंगे स्वीट कॉर्न्स। नेक्स्ट इसमें जाएगी मोज़रेला चीज़। चीज़ मैंने लगा दिए थे, ऊपर से मैंने स्प्रिंकल किए थे ओरिगेनो और चिली फ्लेक्स। इसे मैं प्री हीटेड oven में टोस्ट कर लूँगी आठ से दस मिनट के लिए। आप चाहे तो इसे तवे या फिर पैन पे भी कर सकते हैं। लास्ट में मैंने ऊपर से लगाए थे ब्लैक ऑलिव्स। तो हमारी बहुत ही बेहतरीन Pizza toast यहाँ पर रेडी हो चुकी है। इसे आप इवनिंग स्नैक्स या फिर पार्टीज़ में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। इस मज़े की Pizza toast को आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। साथ ही ये बहुत ही जल्दी लाइक दस मिनट में आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं और इसे इंजॉय करें। जब आप इसे तवे पे बना रहे हैं तो आपने जो है फ्लेम को बिल्कुल लो रखनी है, तो चीज़ अच्छी तरह से तब मेल्ट हो जाएगी और ये टोस्ट भी हो जाएगी अच्छे से। I hope ये आसान सी Pizza toast की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।